नमस्कार, मैं हूँ प्रवीण और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक का डेली राउंडअप शो। आइए नजर डालते हैं आज की मुख्य सुर्खियों पर। शिक्षा सत्र 2019 से 2020 में सिर्फ 22 प्रतिशत स्कूलों में थी इंटरनेट सुविधा, 30 प्रतिशत में से कम में थे कंप्यूटर। covid 19 महामारी से उबरने के लिए हताश भारतीयों ने लिया कर्ज और बचत का सहारा। जीएसटी का अर्थव्यवस्था पर क्या रहा प्रभाव? और आखिर में कोरोना अपडेट, देश में कोरोना से अब तक 4 लाख से ज्यादा लोगों ने अपनी जान गंवाई। covid 19 महामारी की वजह से लगभग डेढ़ साल से देश की शिक्षा ने ऑनलाइन माध्यम का सहारा लिया, चाहे वो नर्सरी के बच्चे की पढ़ाई हो या 12वीं क्लास की पढ़ाई, सब कुछ ऑनलाइन ही हो रहा है। ऐसे में भारत के सरकारी और निजी स्कूलों के बारे में एक चौंकाने वाला आंकड़ा सामने आया है। शिक्षा मंत्रालय द्वारा जारी एक रिपोर्ट के आंकड़े बताते हैं कि 2019 से 2020 के शिक्षा सत्र में भारत के सिर्फ 22% स्कूलों में इंटरनेट की सुविधा मौजूद थी। इस रिपोर्ट यानी unified district information system for education plus जो शिक्षा मंत्रालय ने जारी की है, में बताया गया है कि इंटरनेट सुविधा में 22 में से 12% स्कूलों, स्कूल सरकारी थे। इसी रिपोर्ट में यह भी बताया गया है कि सिर्फ 30% स्कूलों में चालू कंप्यूटर मौजूद थे। कोविड महामारी के बाद जब स्कूल खुलते हैं तब बच्चों और शिक्षकों के लिए इसकी वजह से बड़ी चुनौती पैदा हो सकती है। covid 19 महामारी और उसकी वजह से देश में पिछले साल लगे अनियोजित लॉकडाउन के चलते आम आदमी की जेब पर गहरा असर पड़ा था। ऐसे में सार्थक सरकारी सहायता के अभाव में लोगों के पास अपनी छोटी-छोटी बचत का इस्तेमाल करने और यहाँ तक कि आजीविका के लिए कर्ज लेने के अलावा कोई चारा नहीं था। आजीविका के संकट से पैदा हुई यह वित्त व्यवस्था आंशिक मगर साफ तौर पर घरेलू बचत और कर्ज के सिलसिले में भारतीय रिजर्व बैंक की तरफ से हाल ही में जारी सूचना में दिखाई देती है। घरेलू कर्ज के तिमाही के आंकड़ों से पता चलता है कि मार्च 2020 को समाप्त होने वाली तिमाही, यानी जब भारत में covid 19 महामारी ने जोर पकड़ना शुरू किया था, और दिसंबर 2020 जब पहली लहर गिरावट की ओर थी, के बीच घरेलू ऋण अड़सठ दशमलव नौ लाख करोड़ रुपए से बढ़कर तिहत्तर दशमलव एक लाख करोड़ रुपए हो गया था। यानी उन 9 महीनों में घरेलू कर्ज में 4.25 लाख करोड़ रुपए की बढ़ोतरी हुई थी। आरबीआई ने दिसंबर 2020 को समाप्त होने वाली तिमाही तक के आंकड़े ही जारी किए हैं। कर्ज को अक्सर सकल घरेलू उत्पाद यानी जीडीपी के अनुपात के रूप में मापा जाता है। यह ऋणग्रस्तता के पैमाने और अर्थव्यवस्था की प्रकृति के बारे में अन्य संकेतों की एक धारणा देता है।
जैसा कि आरबीआई की जारी रिपोर्ट से पता चलता है कि मार्च 2020 को समाप्त हुई तिमाही में घरेलू ऋण सकल घरेलू उत्पाद का 33.8 प्रतिशत था। इसमें अक्टूबर दिसंबर तक तिमाही तक जीडीपी के सैंतीस दशमलव नौ प्रतिशत तक की उछाल आई थी। यह एक ऐसी अवधि है जिसमें आर्थिक वृद्धि में कमी आई है, जबकि जीडीपी ज़्यादा नहीं बढ़ रही। ऐसे हालात में सकल घरेलू उत्पाद के हिस्से के रूप में घरेलू ऋण में यह भारी वृद्धि इसकी विशाल मात्रा और प्रभाव को दिखाती है। गुड्स एंड सर्विस टैक्स यानी जीएसटी के बारे में लंबे समय से कई सवाल उठते रहे हैं और जानकारों ने कई बार इसे केंद्र सरकार की अव्यवस्था बताया है। इसका दरअसल देश की अर्थव्यवस्था पर क्या असर पड़ा, बता रहे हैं वरिष्ठ पत्रकार अनिंद्य चक्रवर्ती।
जीएसटी के चार साल पूरे हो गए हैं और मैं इसको गलत शलत टैक्स कहता हूँ। क्यों कहता हूँ? क्योंकि इसमें जितने भी वादे किए गए हैं सब के सब गलत निकले। सबसे पहला वादा हमको से क्या किया गया था? हमें बताया गया था कि जीएसटी लागू होते ही हमारे देश की जो आर्थिक विकास दर है उसमें दो प्रतिशत का इजाफा हो जाएगा। यानी कि अगर आर्थिक विकास दर आठ प्रतिशत है तो जीएसटी के बाद वो दस प्रतिशत हो गया जाएगा। लेकिन हुआ क्या? आप देखिए हुआ क्या, और मैं कुछ आंकड़े आपको बताता हूं। 2015-16 में, यानी कि जीएसटी लागू होने से दो साल पहले, हमारी आर्थिक विकास दर थी आठ परसेंट। आठ परसेंट हमारे देश की आर्थिक विकास दर, यानी कि जीडीपी ग्रोथ रेट। 2016-17 में बिल्कुल जीएसटी लागू होने के कुछ दिन पहले, कुछ महीनों पहले आर्थिक विकास दर बढ़ गया, आठ दशमलव तीन प्रतिशत के आसपास पहुंच गया। यानी कि जीएसटी लागू होने के बाद, चलिए एक साल छोड़ दीजिए, एक साल बाद, एक साल के बाद कम से कम दस प्रतिशत जाना चाहिए, साढ़े दस प्रतिशत पे जाना चाहिए, दस प्रतिशत पे तो जाना ही चाहिए था। लेकिन क्या हुआ 2017-18 में जब जुलाई से जीएसटी लागू हुआ तो लास्ट के जो नौ महीने हैं वो जीएसटी वाला है और उससे पहले जीएसटी नहीं लगा है, और आर्थिक विकास दर छह दशमलव आठ प्रतिशत पे गिर गया। ठीक है, आठ दशमलव तीन से छह दशमलव आठ पर। 2018-19, दो साल अब लग गए हैं, 2018-19 में ये गिरकर साढ़े छह प्रतिशत पे उतर गया और भी नीचे चला गया। और फिर 2019-20, और याद रखिए ये सब कोविड से पहले का है, 2019-20 में आर्थिक विकास दर कहाँ गया? चार प्रतिशत, यानी कि आठ दशमलव आठ प्रतिशत जो 2015-16 में था और आठ दशमलव तीन के आसपास जो 2016-17 में था जीएसटी लागू होने से पहले, उसका आधा हो गया जी विकास दर जीएसटी लागू करने के बाद। और खैर, हम कोविड के साल को आप छोड़ दीजिए क्योंकि उसमें जीएसटी का कोई लेना देना नहीं। कोविड के चलते तो हमारे देश में महामंदी आई है, विकास दर नेगेटिव पे पहुँच गया है। अच्छा, ये था पहली बात। हम्म, दूसरा वादा क्या था? दूसरा वादा ये था कि जीएसटी देने के बाद, जीएसटी लागू होने के बाद जितने भी व्यापारी टैक्स की चोरी करते हैं वो सब, सब के सबको अब जीएसटी देना पड़ेगा। और इससे क्या होगा कि ज़्यादा लोग टैक्स नेट में आएँगे, ज़्यादा लोगों को जीएसटी देना पड़ेगा और जो लोग टैक्स ईमानदारी से भरते हैं उनको फ़ायदा होगा, जो व्यापारी ईमानदारी से काम करते हैं उनको फ़ायदा होगा और ये टैक्स की जो चोरी है वो ख़त्म हो जाएगा। और इससे एक और चीज़ होगा, इससे देश में जो कुल जीएसटी से पैसा आता है, ये जो सेल्स टैक्स वगैरह से पैसा आता है वो बढ़ जाएगा, सरकार के हाथ में पैसे आ जाएँगे और फिर वो खर्च कर पाएगी हम पे। खैर, हुआ क्या, फिर से मैं आंकड़े आपको बताता हूँ। 2018-19, याद रखिएगा 2017 के जुलाई में ये जीएसटी लागू हुआ, तो 18-19 पहला साल है जब पूरा का पूरा जीएसटी। बजट में कहा गया कि कितना जीएसटी का कलेक्शन होगा, क्योंकि इसी के बेसिस पे कहा जा रहा है कि जीएसटी अच्छा है। बजट में हमें बताया गया कि जीएसटी का कुल कलेक्शन होगा लगभग सात लाख चवालीस करोड़ रुपए के आसपास, ठीक है। और ये उस वक्त जो समझा जा रहा था जीडीपी होगा उसका चार प्रतिशत, यानी कि जीएसटी जीडीपी का चार प्रतिशत के आसपास आ, सरकार को मिलेगा। लेकिन जब सा, साल के अंत तक देखा गया कि कितने पैसे आए, तो जीएसटी से सिर्फ पाँच लाख बयासी करोड़ रुपए के आसपास आए, पाँच लाख बयासी हजार करोड़ के आसपास आए और वो जीडीपी का तीन दशमलव एक प्रतिशत निकला। चार प्रतिशत सोचा गया था, आया तीन दशमलव एक प्रतिशत। अब अगले साल बजट में सोचा गया कि चलिए हो नहीं रहा, चार प्रतिशत नहीं आ सकता, तो हम अपना जो लक्ष्य है, हमारी जो आकांक्षा है जीएसटी मिलने का, जो हम एस्टिमेट बना रहे हैं, उसको भी कम कर देते हैं। तो एस्टिमेट को कर दिया गया छः लाख तिरसठ हजार करोड़ रुपए, छः लाख तिरसठ हजार करोड़ रुपए। और अब कहा गया कि ये जीडीपी का तीन दशमलव दो प्रतिशत के आसपास हमारे हाथ में पैसा आएगा, ठीक है, क्योंकि तीन दशमलव एक आया था, थोड़ा सा बढ़ा के तीन दशमलव दो। तो अब देखिए कि आप थोड़ा सा सरकार ने सोचा कि आप थोड़ा सा रियलिस्टिक प्रोजेक्शन किया जाए। आया कितना? आया छह लाख करोड़ से भी कम, पांच लाख निन्यानवे हजार करोड़ के आसपास आया। हाँ, ये कोविड से पहले की बात कर रहा हूं मैं। और जीडीपी की तुलना में कितना? 2.9 परसेंट, यानी कि तीन प्रतिशत से भी कम। कहां सोचा गया था चार प्रतिशत आएगा जीडीपी का, उसके जगह तीन प्रतिशत से कम आएगा। कहां 2017 18 19 में टारगेट लगाया गया था सात लाख चवालीस हजार करोड़ का, 2019-20 में भी कोविड से पहले 6 लाख करोड़ तक भी ये जीएसटी नहीं पहुंचा। और 21-22 में खैर कोविड से पहले जो एक अनुमान लगाया गया था उसमें कहा गया था कि अब 7 लाख के करोड़, 6 लाख नब्बे हज़ार करोड़ के आसपास जीएसटी हमारे हाथ में आएगा। उसके बाद कोविड आ गया, लॉकडाउन हो गया, तो कितना आया? पाँच लाख पंद्रह हज़ार करोड़। और उसमें भी तीन दशमलव एक प्रतिशत जीडीपी का अनुमान लगाया गया था और कोविड के चलते वो दो दशमलव छः प्रतिशत पर गिर गया। तो आप देखिए कि जो भी कहा गया था कि इससे सरकार के हाथ में ज़्यादा टैक्स आएगा, ज़्यादा लोग टैक्स देंगे और इतना अनुमान से हमारे पास टैक्स आएगा कि हम राज्यों को बहुत सारा टैक्स बांट देंगे, ये सब कुछ नहीं हुआ, लगातार ये गिरता रहा।
और आखिर में हम बात करेंगे केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज शुक्रवार यानी 2 जुलाई को जारी आंकड़ों के अनुसार देश में पिछले 24 घंटों में कोरोना के छियालीस हजार छह सौ सत्रह नए मामले दर्ज किए गए हैं। इसके अलावा कोरोना से एक दिन में आठ सौ तिरपन मरीजों की मौत हुई है। साथ ही इसी बीच देश भर में कोरोना से पीड़ित उनसठ हजार तीन सौ चौरासी मरीजों को ठीक किया गया है और एक्टिव मामलों में तेरह हजार छह सौ बीस मामले कम हुए हैं। देश में कोरोना के मामलों की संख्या बढ़कर तीन करोड़ चार लाख अंठावन हजार दो सौ इक्यावन हो गई है, जिनमें से अब तक चार लाख तीन सौ बारह लोगों की मौत हो चुकी है। देश में कोरोना से पीड़ित संतानवे दशमलव शून्य एक फीसदी यानी दो करोड़ पंचानवे लाख अड़तालीस हजार तीन सौ दो मरीजों को ठीक किया जा चुका है और देश में एक्टिव मामलों की संख्या घटकर एक दशमलव छह सात फीसदी यानी पाँच लाख नौ हजार छह सौ सैंतीस हो गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय की ताज़ा जानकारी के अनुसार देश में कोरोना वैक्सीन की चौंतीस करोड़ छिहत्तर हजार दो सौ बत्तीस डोज दी जा चुकी है, जिनमें से बयालीस लाख चौंसठ हजार एक सौ एक सौ तेईस वैक्सीन की डोज पिछले 24 घंटों में दी गई है। आज के डेली राउंडअप में बस इतना ही। न्यूज़ क्लिक के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही देश और दुनिया की अन्य खबरों के लिए हमारी हिंदी और इंग्लिश वेबसाइट भी जरूर देखें। फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम पे हमें फॉलो करें। न्यूज़ क्लिक देखने के लिए शुक्रिया।